नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त राहुल निमेश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने किसी मोबाइल लोन एप्लीकेशन के माध्यम से लोन लिया है और आपने अब तक उसका भुगतान नहीं किया है, आपको डराया जा रहा है, आपको धमकाया जा रहा है, आपको काफ़ी हरास किया जा रहा है, आप में से बहुत सारे ऐसे सब्सक्राइबर हैं जो कि जानना चाहते हैं कि जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन वाले हैं, अगर इनका हम भुगतान ना करें तो कितने समय तक ये हमें कॉल करके परेशान कर सकते हैं, कितने समय तक ये हमें हरास कर सकते हैं। आप जानना चाहते हैं कि क्या कोई ऐसा उपाय है जो पूरे तरीके से इनकी कॉल जो है परमानेंट बंद हो जाए, आपके पास में किसी प्रकार की कॉल ना आए, ऐसा हम क्या करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूं। आपसे मेरा निवेदन है, वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। और गाइस, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं और आप चाहते हैं हम आपके लिए इसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन लेकर के आते रहें, कृपया करके चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर दें और ऑन कर दें ऑल नोटिफिकेशन को। उससे क्या होगा, कोई भी हमारे द्वारा वीडियो लेकर के आई जाएगी उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए ज़्यादा वक्त ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, ये जो मोबाइल लोन एप्लीकेशन वाले हैं दोबारा से आतंक उतार रहे हैं, दोबारा से लोगों को हरास कर रहे हैं, दोबारा से आम आदमी को ये प्रॉपर तरीके से प्रताड़ित कर रहे हैं। आप में से बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो कि इनसे लोन ले चुके हैं, आपके पास में पैसा नहीं है और आप इनका भुगतान नहीं कर पा रहे हैं। आपको काफ़ी ये लोग थ्रेट कर रहे हैं, काफ़ी धमका रहे हैं। तो आप चाह रहे हैं कि इनकी आपके पास में कॉल ना आए, उसके लिए आप सबसे पहले क्या करें। देखिए दोस्तों, अगर आप इनसे डरेंगे, घबराएंगे तो ये आपको इसी तरीके से डराते रहेंगे, ऐसी आपको परेशान करते रहेंगे। पहली बात, अगर आपके पास में किसी प्रकार की कॉल आती है तो आप एकदम निडरता से खुल करके जवाब दें कि हाँ भाई बताओ क्या बात है। ठीक है, आपसे कहते हैं कि भाई आपने लोन लिया है, कि हाँ भाई हमने लोन लिया है। आपसे कहेंगे कि भुगतान करो, बिल्कुल भुगतान करेंगे। आप एक काम करें, आप लीगल प्रोसीडिंग में आएँ, हमें एक लीगल नोटिस भेजें, उसके बाद में हमारा जो एडवोकेट है लीगल नोटिस के थ्रू आपको जवाब देगा। ठीक, दूसरी बात, जब ये आपको कॉल कर करके परेशान कर दें तो आप इंस्टेंटली इनके नंबर को ट्रू कॉलर एप्लीकेशन या कोई भी ऐसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन लीजिए जिससे कि इनके नंबर को ब्लॉक कर दिया जाए और अननोन कॉल जितनी भी होती हैं सबको कर दो ब्लॉक। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि अगर हमने सबको ब्लॉक कर दिया तो हमारी कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करके परेशान किया जाएगा। दोस्तों देखिए, मैं किसी भी व्यक्ति को लब्बाजी मार के नहीं दिखाता हूं कि मैं ऐसा कर दूंगा, मैं ऐसा करा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। सिंपल सा एक प्रोसीजर है। अगर आपने किसी भी मोबाइल लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है, आप अपने मोबाइल फ़ोन को प्रॉपर तरीके से फॉर्मेट कीजिए, उन एप्लीकेशंस को अनइंस्टॉल कीजिए, जो आपकी ईमेल आईडी है उस पर जितने भी कॉन्टैक्ट लिस्ट है उसको आप डिलीट कर दीजिएगा। फिर दोबारा फ्रेश तरीके से टू स्टेप वेरिफिकेशन वगैरह अपनी ईमेल आईडी में लगा करके दोबारा वो कॉन्टैक्ट उसमें प्रॉपर तरीके से रिस्टोर कर लीजिएगा। ठीक, फिर उस एप्लीकेशन को बिल्कुल भी अपने फ़ोन में आप इंस्टॉल मत कीजिए और अपने फ़ोन को नए तरीके से यूज़ करना शुरू कर दीजिए। ठीक, तो उससे क्या होगा, जो आपकी पास्ट की कॉन्टैक्ट लिस्ट वगैरह होगी वो तो उनके पास में एज इट इज़ ऐसे ही रहेगी, लेकिन जो उसके प्रेजेंट की जो कॉन्टैक्ट लिस्ट होगी ना, वो आपकी नहीं जा पाएगी, आपकी कॉल हिस्ट्री भी नहीं जाएगी। अब बहुत से लोगों ने पूछा कि सर ये जो एप्लीकेशन वाले हैं कब तक कॉल कर करते हैं ये? देखिए ज़्यादातर जो मेरे देखने में आया है, जो मैंने अपने सब्सक्राइबर से कंसल्ट किया तो उन्होंने बताया सर ये जो ज़्यादातर कॉल करते हैं, जैसे ड्यू डेट हो गई तो उसके पंद्रह दिन तो मान करके चलो ये लगातार परेशान करते ही करते हैं। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि सर ये तीन दिन तक कॉल करते हैं, अगर रिस्पॉन्ड ना करें तो तीन चार दिन बाद ये रिस्पॉन्स मतलब कॉल करना कम कर देते हैं, फिर और कम हो जाती है। तो ये हिसाब है इनका, ठीक है। बाकी अगर आप सोचते हैं कि ये कोई लीगल एक्शन लेंगे, ये कुछ करेंगे, ये कुछ नहीं करने वाले, बिल्कुल आप निश्चिंत रहें। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, मैंने हमेशा से जितने भी मेरे सब्सक्राइबर मेरे साथ में जुड़े हैं, आज छब्बीस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं समथिंग। देखिए मैंने हमेशा चाहा है कि किसी भी व्यक्ति के साथ में अवैध वसूली ना हो, किसी व्यक्ति को कोई लूटे ना, और सही तरीके से जानकारी प्रदान कराना मेरा कर्तव्य रहा है, कार्य रहा है। मैं आपको बिल्कुल भी नहीं कहूँगा कि मैं कोई एडवोकेट हूँ, मैं कोई लीगल एडवाइज़र हूँ। जो मुझे बेसिक जानकारी है उसके आधार पर ही मैं आपको जानकारी देता हूँ। अब मेरे पास में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मुझे कमेंट करते हैं, मेल करते हैं, सर उस व्यक्ति ने हमसे पैसा ले लिया। दोस्तों आप एक बात बताओ यार, आप पैसा देते क्यों हो? मत दो यार पैसा, मतलब आपके पास में लोन चुकाने के लिए तो पैसा है नहीं, आप इस बात को भली बात ही जानते हैं, तो आप किसी थर्ड पार्टी को पैसा कहाँ से देंगे, ये बताइए मुझे। और रही बात देखिए हेल्प की, अगर आप पर्सनली मुझसे बात करना चाहते हैं, आपको पता है मैं बात भी करता हूं, आप मेल करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा रिप्लाई करने का प्रयास करता हूं, लेकिन मैं अकेला बंदा भाई इतना रिप्लाई तो नहीं कर सकता। और रही पैसे की, देखो भाई साहब मैं तो लेता नहीं, कोई थर्ड पार्टी लेता है तो मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो पैसा ले कुछ भी करे मुझे कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति पैसा लेकर के आपकी मदद ना करे किसी प्रकार से, आपको कोई सहूलियत ना मिले, तो I am with you, मैं प्रॉपर तरीके से हेल्प करूंगा, आप मुझे वीडियो बना के दीजिए। और अगर कोई एडवोकेट आपको थ्रेट करता है किसी प्रकार की पैसा लेकर के आपको हेल्प ना करे, तो देखिए उसके लिए आप एडवोकेट के खिलाफ एक बार एसोसिएशन में शिकायत दर्ज करा सकते हैं कि देखिए फलाने एडवोकेट ने हमसे पैसा लिया और हमें मिसगाइड किया, हमें मैनिपुलेट किया, उसके लिए आप प्रॉपर एक एप्लीकेशन रेडी कीजिए और बार एसोसिएशन को आप दे सकते हैं। आप ट्विटर पे भी ये सारी चीज़ें लिख सकते हैं, दे सकते हैं। जो मैंने जानकारी प्राप्त की है, एक्चुअली मेरे जानकार में बहुत सारे एडवोकेट हैं जिनसे मेरी बातें होती रहती हैं, मेरा फ्रेंड सर्कल भी कई एडवोकेट्स के साथ में जुड़ा हुआ है, तो उनसे मेरी बातचीत होती रहती है, वो इस बारे में बताते रहते हैं, ठीक है। बाकी तो देखिए एडवोकेट तो ऐसी हरकत नहीं करेगा, कोई भी एडवोकेट है आपको सही जानकारी देगा, कोई गलत जानकारी नहीं देगा, क्योंकि उसे पता है कानून का कब जा करके कहाँ क्या हो सकता है, क्या सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो आप अगर किसी भी रेपुटेड एडवोकेट से बात कर रहे हैं, देखिए वो तो हंड्रेड परसेंट फी देगा, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। लेकिन इसमें जो मेरे देखने में आया है, आप प्रॉपर तरीके जब तक अवेयर नहीं होंगे, जागरूक नहीं होंगे, अपने अंदर हिम्मत नहीं लेके आएंगे, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते। दोस्तों ये क्या है, ये कुछ भी नहीं है। मैं बता रहा हूं आपका जो लीगल एप्लीकेशन है ना, जो ये डिजिटल लेंडिंग लीगल एप्लीकेशन है, ये भी कुछ नहीं बिगाड़ सकती। हद से हद आपका ये लोग सिबिल खराब कर सकते हैं, इससे ज़्यादा इनके पास में कोई भी अथॉरिटी नहीं है।
वीडियो अच्छा लगा है, वीडियो को आप लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। और गाइज आपका कोई भी इशू है आप मुझे ईमेल कर दें। अगर आप इस वीडियो को YouTube पे देख रहे हैं तो भैया चैनल को तो आपको सब्सक्राइब करना ही है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया, बेल आइकन भी प्रेस करना है, ठीक है, और कमेंट भी करना है। और भैया फेसबुक पे देख रहे हैं तो भैया जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें। Bye bye friends, take care, जय हिंद, वंदे मातरम। और मुझे कमेंट में बताएं कि आपकी जो समस्या है कितनी रिजॉल्व हुई है, ठीक है। Thank you so much.